2010 में रिलीज हुई Prince of Persia the Sands of Time film एक फैंटेसी action-adventure फिल्म है। ये फिल्म अलामुत शहर के एक सड़क छाप दास्तान पर आधारित है, जिसे एक हमले के दौरान बहादुरी दिखाने के बाद फारस के राजा शमन ने गोद ले लिया था। कई वर्षों के बाद बड़े हुए दास्तान और उसके दो भाई तुस और गासिब इस संदेह पर अलामुत को पकड़ने के लिए एक सेना तैयार करते हैं कि वे अपने दुश्मनों के लिए हथियार बना रहे हैं। हमले के दौरान दास्तान को अलामुत की राजकुमारी तमिना से एक जादुई खंजर मिलता है। जब एक खास रेत उसके अंदर डालते हैं तो खंजर में समय को पीछे मोड़ने की शक्ति होती है। जब राजा की हत्या हो जाती है तो उसका सारा इल्जाम दास्तान पर आ जाता है और अपना नाम साफ करने के लिए तमिना के साथ भाग जाता है। जैसे ही दास्तान और तमिना एक साथ सफर करते हैं, उन्हें खंजर के बारे में और भी पता चलता है और उसकी शक्ति को समझने की कोशिश करते हुए गारसिव और शेख अमर सहित अपने पीछा करने वालों से बचना होगा। रास्ते में दास्तान को खंजर और समय की रेत से जुड़ी चौंकाने वाली सच्चाई का पता चलता है, जो इतिहास को बदलने की शक्ति रखता है। फिल्म एक्शन से भरपूर, romance और धोखेबाजी शामिल है क्योंकि दास्तान और तमिना फारसी अदालत के भीतर गद्दार का सामना करते हैं और खंजर को गलत हाथों में जाने से रोकने का प्रयास करते हैं। चरमोत्कर्ष में दास्तान निजाम, उसके चाचा और खंजर की शक्ति का उपयोग करके सत्ता पर कब्जा करने की साजिश के पीछे के मास्टरमाइंड से लड़ता है। तमिना और उसके दोस्तों की मदद से दास्तान ने निजाम को हरा दिया और खंजर की शक्ति का उपयोग इसके गलत इस्तेमाल की वजह से होने वाली विनाशकारी घटनाओं को पूर्ववत करने के लिए किया। फिल्म के अंत तक दास्तान और तमिना के बीच प्यार हो जाता है और दास्तान खंजर शक्ति का इस्तेमाल करने के बजाय जीवन बचाने के लिए खंजर की शक्ति को हमेशा के लिए छुपा देता है। अंत में Prince of Persia the Sands of Time film रोमांच, romance और मुक्ति की एक रोमांचक कहानी है।